अगर एक महीने के अंदर आप लोग मुझे इंसाफ नहीं दिलवाते हैं, एक महीने के अंदर मैं मर जाऊंगी और इसका पूरा पूरा जिम्मेदारी प्रमोद प्रेमी, उनके मैनेजर और कानून को जाता है।
इतना आप जान लीजिए कि जब जाएंगे तो लंबा जाएंगे, हाँ तो जाएंगे तो लंबा जाएंगे।
जाएंगे तो लंबा जाएंगे।
एक गंभीर अपराध है भाई। अब आप समझिए ना कि एक एक तरह का एक बलात्कार है, लेकिन जब अगर इस तरह के मामले में आदमी जब अरेस्ट हो जाता है तो आप समझ लीजिए कि कम से कम तो सिक्स सिक्स मंथ से ऊपर ही रहेंगे।
हम्म।
हो सकता है ये साल भर भी रह सकते हैं, दो साल भी रह सकते हैं। अब देखिए, बस शादी का झांसा देकर सेक्सुअल रिलेशन इस्टेब्लिश करना, वो सिक्सटी नाइन I P C उन पर लगेगा।
हम्म।
फिर मारपीट का धारा उन पर लगेगा, तीन सौ तेईस लगेगा, पाँच सौ चार लगेगा, थर्टी फोर लगेगा। एफ आई आर नहीं पुलिस स्टेशन लिया है तो आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाइए, आप कोर्ट में आपकी सुनवाई होगी और वहाँ से आपको न्याय जरूर मिलेगा।
पहले तो देखिए भोजपुरी बदनाम थी अपनी अश्लीलता के कारण, गानों में अश्लीलता के कारण, फुहड़ता के कारण बदनाम थी। अब जो है भोजपुरी पे लालछन लग रहा है कि भोजपुरी के जो सुपरस्टार हैं, सो कॉल्ड सुपरस्टार जो हैं, वो कई बार शादियां करते हैं। ये प्रचलन बन गया है उनका कि पहली पत्नी छोड़ के दूसरी पत्नी, तीसरी पत्नी और फिर कोई मॉडल को भी वो अपने झांसे में रखते हैं। ऐसा आरोप एक लगा है प्रमोद प्रेमी यादव पे। जी हाँ, सोशल मीडिया पे काफ़ी सारे वीडियोस वायरल हो रहे हैं जिसमें priyanka rai नाम की एक मॉडल अभिनेत्री आप कह सकते हैं, जो कि प्रमोद प्रेमी पे लगातार आरोप लगा रही हैं कि प्रमोद प्रेमी ने 12-13 साल उनके साथ शोषण किया है, बाकायदा उनसे शादी की है, उन्होंने अबॉर्शन भी करवाया और अब जाके उनको रखने से मना कर रहे हैं और हवाला ये दिया जा रहा है कि तुम शादीशुदा हो इसलिए हम तुमको नहीं रखेंगे। तो क्या 12 साल किसी के साथ शारीरिक संबंध रखना, उसके साथ रहन सहन करना, उसके बाद अब छोड़ना क्या सही है या गलत है? तो हमारे साथ अभी इस मुद्दे पे बात करने के लिए पटना हाई कोर्ट के वकील बबलू सर हैं। इनसे जानते हैं कि क्या कुछ इसमें आगे हो सकता है और क्या कुछ प्रावधान है। सर स्वागत है आपका।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
भोजपुरी इंडस्ट्री का मामला है, जैसा कि मैंने अभी बताया भी दर्शकों को, उसमें आपने भी जरूर सुना होगा। तो क्या लगता है सर, आगे priyanka rai को क्या करना चाहिए या फिर प्रमोद प्रेमी को क्या करना चाहिए?
अब देखिए, बड़ा गंभीर सवाल है कि priyanka rai को क्या करना चाहिए और प्रमोद प्रेमी को क्या करना चाहिए। तो करने के लिए तो भाई प्रियंका जो है वही कर सकती है ना, क्योंकि उनके साथ गलत हुआ है और एक दो दिन की बात नहीं है, एक दो साल की बात नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रमोद प्रेमी पहले से शादीशुदा हैं और जबकि उन्होंने बताया नहीं प्रियंका को कि आ, अपने जो मॉडल हैं priyanka rai, उनको नहीं बताया गया कि हम शादीशुदा हैं, हम तुमसे शादी करेंगे, तुमको साथ में रखेंगे, और इसी का झांसा देकर उनके साथ लगातार यौन शोषण होता रहा, लगातार शारीरिक शोषण होता रहा और अब जो है कि वो शादी करने से इनकार कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक बहुत गंभीर अपराध है कि शादी का झांसा देकर किसी के साथ फ्रॉडलेंट करना, किसी के साथ शारीरिक संबंध इस्टेब्लिश करना, ये तो अपने आप में एक बहुत गंभीर अपराध है। priyanka rai अगर अदालत का दरवाज़ा खटखटाती हैं, अगर थाने में जाकर रिपोर्ट दरवाज कर, दर्ज करवाती हैं, तो अब इसीलिए कि उन पर कार्रवाई होगी और वो उनको तो जेल जाना ही होगा।
क्या कुछ सेक्शंस वगैरह लग सकते हैं, किस धारा में वो अंदर जाएंगे? क्योंकि कहा जा रहा है कि इनके पास काफ़ी सारे प्रूफ्स भी हैं। priyanka rai के पास मारते पीटते हुए प्रूफ है, उनके साथ रहते हुए प्रूफ है, पूरा अपने क्रू मेंबर या फिर अब जो जो बोलते हैं उनको कुलीग सबको कहते थे कि भाभी है तुम्हारे इस प्रकार से रखते तो क्या लगता है कि आगे क्या कुछ हो सकता है?
अब देखिए, शादी का झांसा देकर सेक्सुअल रिलेशन इस्टेब्लिश करना वो 69 आईपीसी उन पे लगेगा, फिर मारपीट का धारा उन पे लगेगा, 323 लगेगा, 504 लगेगा, 34 लगेगा।
हम्म।
उनको ये भी सुनने में आ रहा है कि वो कई बार एबॉर्शन भी लीगल तरीके से कराया गया है, तो एबॉर्शन का जो लॉ है, एमटी जो मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट है, उसके तहत तहत भी उनको आ, उन पर सेक्शन इम्पोज होगा।
जी जी अबॉर्शन करवाया गया है।
तो तमाम तरह के जो सेक्शन लगे वो जो अपने आप में जो एक है कि गंभीर अपराध को दर्शाता है और उनमें है कि वो लंबा जा सकते हैं। क्योंकि सवाल ये है कि भाई आ, उनका अब ये भी बात सुनने में आ रहा कि फुटेज वायरल करने की धमकी, वीडियो वायरल करने की धमकी, तो आईटी एक्ट में भी उनको इम्पोज किया जाएगा, आईटी एक्ट में भी उन पर लगेगा धारा।
हम्म हम्म
तो एक गंभीर तो यहाँ पे सेक्शन है ही, लेकिन सवाल ये बनता है कि इतने बड़े जो कलाकार जब हैं, एक भोजपुरी को पहले ही माना जाता रहा है कि भोजपुरी में अश्लीलता है, भोजपुरी बदनाम है, तो जब यहाँ पे जब बात आ जाती है तो पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री पे सवाल खड़ा उठता है कि तमाम तरह की जो लड़कियाँ अपने भविष्य बनाने जाती हैं, लेकिन वो भविष्य बनाने के चक्कर में उनके साथ शादी का झांसा देकर, उनके साथ फिल्मों में काम का झांसा देकर उनके साथ गलत होता है, उनके साथ रेप होता है, तो ये बड़ा शर्मनाक बात है।
हम्म हम्म हम्म।
और उनको कम से कम समझना चाहिए था कि इतने बड़े कलाकार हैं, इतने रेपुटेड कलाकार हैं, तो उनकी एक खास जिम्मेदारी बनती थी। लेकिन किसी को इस तरह के बहकावे में रखना, इस तरह के बहला फुसला कर झांसे में रखना, तो बिल्कुल ये भर्त्सने वाले काम है, ये बिल्कुल इलीगल काम तो है ही।
अच्छा सर, आपने जो बताया कि उन, उनको दिक्कत हो सकता है, उन पे ये सारे धाराएं लग सकती है, तो कितना दिन का अगर हम लोग सोचें ऐसे तो कितने दिन के लिए उनको जेल हो सकता है?
देखिए, एफआईआर जब रजिस्टर्ड होता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझिए कि पुलिस का पावर होता है कि इन्वेस्टिगेशन करने का, इन्वेस्टिगेशन करना होता है, डायरी सबमिट करना होता है, डायरी में क्या लिखेगा, थी चार्जशीट में क्या लिखेगा, तो अब अदालत का काम है बेल देना ना बेल देना, अदालत का काम है।
हम्म। लेकिन ये कितना कैसा ऑफेंस है, कितने दिनों का जेल का ऑफेंस है?
चूँकि हाँ ये देखिए ये गंभीर ऑफेंस है, जब अगर इस तरह के मामले में आदमी जब अरेस्ट हो जाता है तो आप समझ लीजिए कि कम से कम तो सिक्स सिक्स मंथ से ऊपर ही रहेंगे, हो सकता है ये साल भर भी रह सकते हैं, दो साल भी रह सकते हैं।
हम्म।
तो ये फिर माननीय अदालत पर भी डिपेंड करता है कि उसका बैकग्राउंड क्या रहा है, उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड क्या रहा है, उसका समाज में क्या किस तरह का उसका छवि रहा है। लेकिन इतना आप जान लीजिए कि जब जाएंगे तो लंबा जाएंगे, हाँ तो जाएंगे तो लंबा जाएंगे, क्योंकि एक गंभीर अपराध है भाई।
जाएंगे तो लंबा जाएंगे।
अब आप समझिए ना कि एक एक तरह का एक बलात्कार है, लेकिन सबसे बड़ा बात है कि अगर वो अंडर एज हो गया और अंडर एज में उनके साथ रिलेशन एस्टेब्लिश किया गया होगा तो फिर तो ये पॉक्सो में चले।
और काफ़ी रोते हुए भी उनका कई सारा वीडियो वायरल हुआ है, बहुत सारे लोग जो है सहानुभूति जता रहे हैं, बहुत सारे लोग गलत सही कमेंट भी कर रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि इसमें उनको priyanka rai को क्या करना चाहिए, उनको एक्शन लेना चाहिए?
देखिए, बिल्कुल एक्शन लेना चाहिए। उनके साथ इस तरह का गलत हो रहा है तो आप एफआईआर करवाइए, थाने जाइए। अगर थाना रिफ्यूज़ करता है तो फिर थाना रिफ्यूज़ कर रहा है तो फिर वो कोर्ट जाएंगे, फिर कोर्ट में फिर एफआईआर दर्ज होगा।
थाना रिफ्यूज कर रहा है सर,
उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
थाना वाले का कहना है कि कोर्ट नहीं ले रहे हैं एफआईआर वगैरह।
उनको इस वीडियो आपके आपके चैनल के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि किसी को भी, चाहे कोई भी हो, अगर थाना एफआईआर नहीं लेता है तो फिर आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाइए।
हम्म हम्म हम्म।
और कोर्ट ऐसा नहीं है, जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो कोर्ट का दरवाज़ा खुला होता है और कोर्ट में एफआईआर दर्ज होगा और उनको सज़ा मिलेगी, उन पर एक्शन भी होगा, उनको सज़ा भी मिलेगी। तो उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आप हिम्मत कीजिए। तो एफआईआर नहीं पुलिस स्टेशन लिया है तो आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाइए, आप कोर्ट में आपकी सुनवाई होगी और वहाँ से आपको न्याय जरूर मिलेगा।
एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा मैं, इसमें क्या है कि प्रमोद प्रेमी जो थे तो वो थे ही, उनके साथ और भी कुछ लोग हैं जो इनको प्रताड़ित करते थे, ऐसा भी वीडियो के माध्यम से ये बताना चाह रही हैं।
हम्म। हाँ, तो जो भी उनके साथ गलत किए हैं, तो जो भी उनके साथ गलत किए हैं उन सबको आप एफआईआर में नाम नेम्ड कीजिए, उनको अक्यूज्ड बनाइए, सब पे कार्रवाई होगी। जो जो भी लोग इसमें शामिल हैं, जांच होगी, पुलिस जांच करेगी, जो भी दूध का दूध है, पानी का जो भी फैक्ट है वो सामने निकल कर आएगा और फिर कार्रवाई होगी।
तो देखा आपने कि अगर priyanka rai जो है सही से अगर एक्शन लेती हैं तो प्रमोद प्रेमी जी अच्छे से फंस सकते हैं अगर वो आरोपी होंगे तो। बाकी अभी हम लोग उसकी पुष्टि नहीं करते हैं कि प्रमोद प्रेमी ने क्या किया है, priyanka rai ने क्या किया है। ये एक महज जो उनका वीडियो बाहर, बाहर आ रहा था उन पर हम लोगों ने ये वकील साहब से जो डिस्कशन किया है कि आखिर क्या हो सकता है। बाकी कोर्ट में जाएगा मामला, उसके बाद फिर कुछ फैसला आएगा। बाकी आगे भी आपको अपडेट देते रहेंगे। कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और priyanka rai के इस पूरे मामले पे आप अपनी क्या राय रखते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मिलता हूं एक नई वीडियो में, धन्यवाद।